हारुफिक्स सैमसंग M21 हेंग और रिस्टार्ट प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तों सुवागर है अब सभी का तिकराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर हेंग और रिस्ट सबस्क Ichi की इस तरीके का प्रॉब्लेम में हें तो अगर दोस्तों आपके छो डिवाइस सैंसंग का वह भी हैंग हो जाते हैंग होने के से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि आए तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकोन को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पैसा कमाना चाते तो वीडियो डिस्क्रिप्शिन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लिम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज करें तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो यहां पर दोस्तों जो हैंक एंड रिस्टार्ट प्रॉब्लम है ठीक है तो उसको फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले तो इस्तोरेज में से क्लीन आप करना होगा स्तोरेज को क्लीन कीजिए और मोबाल पे कई सरे अप्लिकेशन से तो इसको डिलेट कीजिए ठीक है बहुत बड़ा अप्लिकेशन साप यूज करते हैं तो उसका डेटा को क्लियर करके यूज कीजिए इस से आपका जो रे में हो खाली होगा ठीक है और कुई भी दोस्तों जो की बैड अप्लिकेशन होगा उनको भी डिलेट कर दीजिएगा बैड अप्लिकेशन जैसे की कोई अनौन वेबसाइट से इंट्रॉल किया हुआ अप्लिकेशन ठीक है तो उनको डिलेट कीजिए और अपने स्पेस को फ्री आप कीजिए उसके बार माइफाइल पर जाए औ ठीक है मोबाइल सोफिर को अपडेट करेंगे मोबाइल सोफिर अपडेट होने के साथी साथ आपका प्रॉब्लम सौर्फ हो जाएगा ठीक है तो हैंग और रिस्टार्ट का जो इश्यू है आप इसी तरीके से फिक्स कर सकते हैं तो यह सोलूशन को आप फॉलो करके देखे प्रॉब्लम सोल्फ हो जाना चाहिए अगर सफ हो जाता है तो अच्छी बाद है अगर इसके बार भी प्रॉब्लम आते है तो आपको जाना है जेन्रेल मेनेजमेंट रिसेट एंद एन फेक्टरी डेटा रिसेट ठेक जाके आपको डरेक्ली स्फाथ कर देना है जैसे रिसेट करोगे आपका प्रोब्लम सॉल्फ हो जाएगा तो इस तरह से दोस्तो आप अपने हैंग and restart problem को fix कर सकते तो जितना भी मैंने आपको solution बताया दोस्तों उसी को follow किजेगा तो आपका problem solve हो जागा आपको कोई भी डिक करते बात में नहीं होगा ठीक है तो जो possible solution था मैंने आपको वही बताया तो आप भी उसी को follow कर लेना उमेद करते हैं आपको ये वीडियो पसने होगा thanks for watching